जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो आप लोग फटाफट लाइव आ जाएं, क्लास स्टार्ट हो चुकी है मित्र। आज की इस क्लास में हम लोग UPSSSC PET के लिए प्रैक्टिस सेट को हल करेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस सेट है मित्र। रोजाना 11 बजे आपके UPSSSC PET के लिए प्रैक्टिस सेट चलाया जाएगा। आप सभी प्यारे भाई बहन तैयार रहना, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस सेट है। तो फटाफट क्लास को शेयर कर दो और जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया वह क्लास को लाइक कर देंगे। तो बढ़ते हैं क्लास की तरफ और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं। सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन जो है मित्र, ये भारतीय इतिहास से है, तो बताना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। रज्जुक कौन थे? आपसे पूछ रहा है रज्जुक जो थे मित्र ये कौन थे। सभी भाई बहन सोच समझ कर इसका राइट आंसर बताएंगे। तो बिल्कुल सही है, जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं मौर्य शासन में अधिकारियों को रज्जुक कहा जाता था, बिल्कुल सही बता रही हैं। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर टू, इसका राइट आंसर बताना है। क्या कह रहा है, वह संत जिसने अशोक को बौद्ध धर्म के प्रति आकर्षित किया। आपसे पूछ रहा है वह संत कौन था जिसने अशोक को बौद्ध धर्म के प्रति आकर्षित किया। फटाफट बता दो क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं उपगुप्त बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन नंबर ये वाले सभी मित्र बिल्कुल सही होंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है। प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर जो है ये कहाँ स्थित है, यह आपसे पूछ रहा है। फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, राजस्थान में स्थित है, बिल्कुल सही बता रहे हो। प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर जो है ये राजस्थान में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने मित्र, इसका राइट आंसर बताना है। रजिया बेगम को सत्ताच्युत यानी पद से हटाना, सत्ताच्युत मतलब होता है पद से हटाना या गद्दी से उतारना, करने में किसका हाथ था। फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना तुर्कों का हाथ था। किसका हाथ था मित्र? तुर्कों का हाथ था रजिया बेगम को गद्दी से हटाना। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका राइट आंसर बताना है। मुगल चित्रकला किसके शासनकाल में अपनी प्रकाष्ठा पर पहुंची थी? यानी मुगल चित्रकला जो है ये किसके शासनकाल पर चरम सीमा पर थी? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो याद रखना जहांगीर के शासनकाल में चित्रकला जो है ये चरम सीमा पर थी। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं जहांगीर बिल्कुल सही हो जाएगा। स्थापत्य कला जो है ये चरम सीमा पर किसके शासनकाल में थी? तो याद रखना शाहजहां के। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसका राइट आंसर बताना है। सिक्स जो है मित्र ये भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से है, क्योंकि आप सभी को पता है पांच पांच क्वेश्चन सभी में से आएगा, यानी भारतीय संविधान के, भारतीय इतिहास के मैंने पांच क्वेश्चन को अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अब आ चुका है आपके सामने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से फाइव क्वेश्चन इसमें भी हैं, तो बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या पूछ रहा है, तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? क्वेश्चन सिक्स आपके सामने है। तो बिल्कुल सही हो जाएगा, वेलेंटाइन रेउल ने कहा था तिलक जी को अशांति का जनक यानी असंतोष का जनक। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने मित्र, इसका राइट आंसर बताना है। सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है। कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है, यह कथन किसने कहा था? यह कथन जो है ये किसने कहा था, यह आपसे पूछ रहा है। तो जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो, कर्जन ने कहा था। किसने कहा था मित्र? कर्जन ने कहा था। तो राइट आंसर किसके साथ जाएगा? बिल्कुल सही बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी। कब कहा था? 1900 में कहा था, ये भी याद रखना। नेक्स्ट आपके सामने है, पील कमीशन की नियुक्ति किस मामले की जांच हेतु की गई थी? पील कमीशन की नियुक्ति किस मामले के जांच हेतु की गई थी, यह आपसे पूछ रहा है। तो याद रखना ये किस मामले की जांच के लिए की गई थी? तो याद रखना अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की जांच के लिए। ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है? सत्यार्थ प्रकाश जो है ये किसकी रचना है, यह आपसे पूछ रहा है। तो सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही बता रहे हैं। ये तो काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है कि दयानंद सरस्वती जी की रचना है कौन सी? सत्यार्थ प्रकाश। तो right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, साइमन कमीशन भारत कब आया? साइमन कमीशन जो है ये भारत कब आया? ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन राइट आंसर क्या हो जाएगा। सोच समझ कर सभी मित्र बताएंगे साइमन कमीशन भारत कब आया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही बता रहे हैं सभी प्यारे भाई बहन। यहाँ क्वेश्चन लिखा है, यहाँ ऑप्शन यहाँ है, ये मत सोचिए कि क्वेश्चन कहाँ चला गया, क्वेश्चन यहाँ लिखा गया है, ऑप्शन आपके सामने यहाँ है। तो टेन का जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं तीन फरवरी उन्नीस सौ बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन ये बिल्कुल सही हो जाएगा। मित्र अब आपके सामने आ चुका है भूगोल से संबंधित प्रश्न, तो सभी प्यारे भाई बहन सोच समझकर बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। लेकिन उससे पहले जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं मित्र क्लास आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ क्लास को लाइक कर दिया करो। और जो भी प्यारे भाई बहन हमारे साथ नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि क्लास की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिला करे। याद रखना रोजाना 11 बजे आपके लिए पेट के लिए प्रैक्टिस सेट स्टार्ट रहेगा, आप सभी प्यारे भाई बहन लेना मत भूलिएगा। तो बिल्कुल सही है, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 11, बताना मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्न में से कौन सी राजधानी, कौन सी राजधानी डेन्यूब नदी पर स्थित नहीं है? अब आपसे कह रहा है डेन्यूब नदी पर स्थित नहीं है, ध्यान दीजिएगा, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही बता रहे हैं, रोम जो है मित्र ये डेन्यूब नदी के किनारे नहीं है, तो फिर किसके किनारे है, किस नदी के किनारे है? तो याद रखना डाइवर, टाइबर नदी के किनारे जो है ये रोम नदी है। रोम शहर जो है ये टाइबर नदी के किनारे स्थित है। बाकी तीनों जो हैं ये डेन्यूब नदी के किनारे स्थित है मित्र। तो राइट आंसर ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र क्वेश्चन नंबर 12, इसका राइट आंसर बताना है। निम्न में से कौन सा द्वीप विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है? निम्न में से कौन सा द्वीप विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है? तो जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं ग्रीनलैंड बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने है, शंकुधारी वन निम्न में से कहाँ पाए जाते हैं? शंकुधारी वन निम्न में से कहाँ पाए जाते हैं यह आपसे पूछ रहा है। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा शीतोष्ण क्षेत्र में। कहाँ पाए जाते हैं? शीतोष्ण क्षेत्र में। जैसे मित्र कहा जाए यूरोप में, कनाडा में, यहाँ सब जहाँ क्या कौन से वन पाए जाते हैं, यहाँ सब जगह जो है ये शंकुधारी वन पाए जाते हैं, यानी शीतोष्ण क्षेत्र में शंकुधारी वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपके सामने निम्नलिखित देशों में से किस देश में सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है? निम्नलिखित में से किस देश में सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है? तो ज़्यादा कहाँ होती है सर्दियों में? बिल्कुल सही बता रहे हैं नॉर्वे में होती है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने मित्र, इसका राइट आंसर क्या होगा? भूगोल में नवनियतिवादी के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? भूगोल में नवनियतिवादी के सिद्धांत का प्रतिपादन जो है ये किसने किया था? तो बिल्कुल सही बता रही है जी टेलर ने, यानी ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा भाई। नेक्स्ट है, भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित क्वेश्चन आ चुके हैं, सभी भाई बहन बताना इसका राइट आंसर। हरित सोना क्रांति किससे संबंधित है? हरित सोना क्रांति जो है ये किससे संबंधित है? तो याद रखना हरित सोना क्रांति जो है ये बांस उत्पादन से संबंधित है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। काम के बदले काम के बदले अनाज कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? काम के बदले अनाज यह कार्यक्रम जो है ये किस पंचवर्षीय योजना के आ, में आरंभ किया गया था? यानी ये कार्यक्रम जो है ये किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही बता रही है पांचवी पंचवर्षीय योजना, यानी ऑप्शन ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने निम्न में से कौन सा निजी बैंक है? अब आपसे पूछ रहा है कौन सा, चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इसी चारों में से बताना है कि कौन सा बैंक है जो निजी है। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर बैंक जो है ये एक निजी बैंक है। इसकी स्थापना पूछ सकता है तो याद रखना 1938 में जम्मू और कश्मीर बैंक की स्थापना हुई थी, जो कि एक निजी बैंक है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। डॉक्टर वर्गीज कुरियन के जन्मदिन को किस रूप में मनाया जाता है? याद रखना वर्गीज कुरियन को श्वेत क्रांति का जनक भी कहते हैं, ये भी याद रखना। तो याद रखना है इनके जन्मदिन को हम किस रूप में मनाते हैं? नेशनल मिल्क डे के रूप में मनाते हैं, जो कि ऑप्शन ये में दिया गया है। ऑप्शन ये वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही होंगे। योजना आयोग को आर्थिक मंत्रिमंडल किसने बताया था? योजना आयोग को आर्थिक मंत्रिमंडल किसने बताया था? तो अशोक चंद्रा जी ने बताया था, यानी ऑप्शन ये बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। अब मित्र आपके सामने आ चुके हैं भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन से संबंधित प्रश्न। सोच समझ कर सभी भाई बहन इसका राइट आंसर बताना, घबराना मत, काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है। 21 आपसे क्या पूछ रहा है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है, यानी आपसे पूछ रहा है भारतीय संविधान में अनुच्छेद दो सौ उनचास जो है ये किससे संबंधित है? तो बिल्कुल सही, जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं राज्य सूची के विषयों से संबंध में संसद की विधेय शक्ति से बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधेय शक्ति से संबंधित है अनुच्छेद दो सौ उनचास। ऑप्शन डी जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर 22 आपसे क्या पूछ रहा है? अनुच्छेद 108 के अंतर्गत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है।
तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति द्वारा, ऑप्शन ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र क्वेश्चन नंबर तेईस है, इसका राइट आंसर बताना है क्या हो जाएगा। केंद्र और राज्यों के मध्य होने वाले विवाद का निर्णय करने की शक्ति उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आती है? यानी आपसे पूछ रहा है जब केंद्र और राज्य सरकार के मध्य विवाद का निर्णय निर्णय लेना होता है तो वो उच्चतम न्यायालय के पास जाते हैं, तो वह किस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत, बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑप्शन सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। मित्र अगर क्लास अच्छी लग रही है तो प्लीज़ क्लास को लाइक कर दीजिए और एक बार सभी प्यारे भाई बहन मिलकर क्लास को शेयर कर दो ताकि और भी फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ सके, उन्हें भी इस क्लास का लाभ मिल सके। तो फटाफट क्लास को शेयर कर देंगे और जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया वह कर देंगे मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला प्रथम राज्य है। भारत में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला प्रथम राज्य जो है ये कौन है? बिल्कुल सही बता रहे हैं जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं, राजस्थान बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है, अशोक मेहता समिति के पंचायती राज के लिए किस अतिमान यानी मॉडल की अनुशंसा थी? यानी आपसे पूछ रहा है कि अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज के लिए किस मॉडल की अनुशंसा की थी? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा द्विस्तरीय, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। मित्र अब आपके सामने आ चुके हैं सामान्य विज्ञान से संबंधित फाइव क्वेश्चन, सोच समझ कर बताना काफ़ी ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, घबराना नहीं, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। क्या कह रहा है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो है ये किस अंग में संपन्न होता है? तो जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं छोटी आंत में, बिल्कुल सही बता रही हैं, ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। छोटी आंत में बिल्कुल सही हो जाएगा, जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है, पेनियल ग्रंथि कहाँ स्थित है? पेनियल ग्रंथि जो है ये कहाँ स्थित होती है, यह आपसे पूछ रहा है, बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो सत्ताईस का जो भी प्यारे भाई बहन बता रही है मस्तिष्क में, बिल्कुल सही बता रहे हो, पेनियल ग्रंथि जो है ये मस्तिष्क में स्थित होती है। क्वेश्चन अट्ठाईस आपके सामने है, पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता होती है। इसकी क्या विशेषता होती है यह आपसे पूछ रहा है, बताओ मित्र अट्ठाईस का राइट आंसर क्या होगा।
अट्ठाईस के जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। उच्च संचालन शक्ति यानी क्या होता है? अच्छा चालक होता है। ऑप्शन सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर उनतीस, इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित गैस मिश्रण में, निम्नलिखित गैस मिश्रण में कौन सा गैस वेल्डिंग के लिए उपयोग किया जाता है? यानी वेल्डिंग के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है, यह आपसे पूछ रहा है। तो याद रखना ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन का प्रयोग किया जाता है वेल्डिंग के लिए। तो ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाता है। मित्र कहा जाए ये क्वेश्चन जो है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर तीस, इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित में से एथेनॉल किससे प्राप्त होता है? निम्नलिखित में से एथेनॉल जो है ये किससे प्राप्त होता है? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा गन्ना से। क्या होता है? एथेनॉल जो है ये गन्ना से प्राप्त होता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है सामान्य हिंदी से, इसका राइट आंसर बताना है। मैथ, रीजनिंग और ग्राफ इंग्लिश को मैंने स्किप कर दिया है। पचास क्वेश्चन मतलब जीके आएगा तो वही पचास वाला हम पोर्शन को कंप्लीट करेंगे। तो शेष स्मृतियां के लेखक कौन है या शेष स्मृति के लेखक कौन है, बताना मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो छप्पन का जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं रघुवीर सिंह हैं, बिल्कुल सही बता रहे हो, रघुवीर सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा। आविर्भाव का सही विलोम शब्द क्या होगा? आविर्भाव का सही विलोम जो है ये तिरोभाव होता है, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर अठावन है, अलंकेश का पर्यायवाची है। अलंकेश का पर्यायवाची जो है ये क्या होता है? कुबेर होता है। क्या होता है मित्र? कुबेर होता है अलंकेश का पर्यायवाची। कदम्ब और कदम का समश्रुति भिन्नार्थक शब्द कौन सा है? यानी कदम्ब और कदम का सही अर्थ जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? तो बिल्कुल याद रखना कदम जो है ये एक प्रकार का वृक्ष है, जबकि कदम जो है ये पैर हो जाएगा। तो ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल सही होगा मित्र। क्वेश्चन नंबर साठ आपके सामने है, इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? कौन सा वाक्य बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर साठ का राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना राम, सीता और लक्ष्मण वन को गए, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपके सामने आ चुका है सामान्य जागरूकता यानी जीके के क्वेश्चन, सभी प्यारे भाई बहन सोच समझ कर बताना। प्रशांत सिंह किस खेल से संबंध है? प्रशांत सिंह किस खेल से संबंध है, यह आपसे पूछ रहा है। तो इक्यासी का जो राइट आंसर हो जाएगा बास्केटबॉल से संबंधित है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर बयासी आपके सामने है मित्र, इसका राइट आंसर बताना है। ग्रीम ब्रदर्स द्वारा लिखी गई पुस्तक है।
ग्रीम ब्रदर्स द्वारा लिखी गई पुस्तक जो है ये कौन सा है? तो जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो, दी गोल्डन वर्ड, यानी ऑप्शन ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन ये वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही होंगे। नेक्स्ट आपके सामने काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने एक ही विषय में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए हैं? एक ही विषय में दो नोबेल पुरस्कार किसने प्राप्त किया है, यह आपसे पूछ रहा है। फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना बिल्कुल सही बता रहे हो, जॉन बर्दीन जो है मित्र एक ही विषय में इनको दो बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है, जो कि दोनों में भौतिकी के क्षेत्र में इनको दो बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है मित्र। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्पेन की राजधानी का नाम क्या है? स्पेन की राजधानी का नाम क्या है, यह आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन चौरासी का जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं मैड्रिड बिल्कुल सही है। यहाँ कौन सी मुद्रा चलती है? तो याद रखना यूरो यहाँ चलती है। क्या चलती है? यूरो चलती है। नेक्स्ट आपके सामने हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा प्रयागराज में। ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। किस भारतीय राज्य में ड्री त्योहार मनाया जाता है? तो याद रखना इसको जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही बता रहे हैं अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन ये बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर सतासी आपके सामने है, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट कहा जाए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है मित्र। क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसने विभिन्न विषयों में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया? यानी आपसे कह रहा है इनमें से कौन है जो दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त कर चुके हैं और मतलब सब्जेक्ट जो है ये अलग-अलग था। बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मैडम क्यूरी हो जाएगा। तो ऑप्शन ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। मैडम क्यूरी को दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया जा, दिया जा चुका है मित्र, जिसमें कहा जाए इनको भौतिकी के क्षेत्र में कब दिया गया था? तो 1903 में भौतिकी के क्षेत्र में दिया गया था। दोबारा कब दिया गया? तो रसायन के क्षेत्र में 1911 में दिया गया। तो इनको दो बार नोबेल पुरस्कार दे दिया गया है और दोनों का विषय जो है ये अलग-अलग है। नेक्स्ट आपके सामने है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कब की गई? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना जो है ये कब की गई? तो जो भी प्यारे भाई बहन हमारे बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं 1916 में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र, विधानसभा का सत्रावसान करने की शक्ति किसके पास है? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा राज्यपाल के पास होती है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि यहाँ विधानसभा की बात हो रही है। यूक्रेन की राजधानी है।
यूक्रेन की राजधानी जो है ये कीव है, यानी ऑप्शन ये बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन ये बिल्कुल सही हो जाएगा। मित्र अगर आप लोग इसकी पीडीएफ पर पाना चाहते हैं, ये रहा आपका आंसर, तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाएं। टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए आप टेलीग्राम पर सीधे चैनल का name exam Guruji by Arvind sir search कर लेना और ज्वाइन हो जाना, वहीं आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। या आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़े हैं वहाँ भी इसकी पीडीएफ दे दी जाएगी। तो मित्र आज की इस क्लास में आपका स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और क्लास कैसी भी लगी हो बता दिया करो, आपके फीडबैक का मुझे इंतज़ार रहता है। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी। मित्र क्लास कैसी भी लगी हो बता दिया करो, किसी क्वेश्चन में डाउट है तो बेझिझक पूछ सकते हो। मित्र स्कोर कितना रहा ये भी बता देना, और हाँ याद रखना 11 बजे आपकी क्लास होगी जो कि काफ़ी ज़्यादा खास होगी। तो मित्र आज की इस क्लास में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।